तो तीनों ने आलो चला का दे रही नौ एक बजे हम तो एक आध दो घंटा में आया।
अच्छा। हम्म।
इनने ढूंढो ही खूब हमने ढूंढो बाजरान में दो घंटा तक। पीछे फिर गाँव की दुनिया आ गई। ऐलान भी करवायो। फिर कुछ ना पता चली हम बाजरान में दुनिया डोली खूब ढूंढती।
मेवात इलाके में अब धीरे धीरे बच्चों को उठाने वाले लोगों का गिरोह सक्रिय होता जा रहा है। आए दिन कहीं न कहीं से बच्चे उठाने की खबरें सामने आ रही हैं। ऐसे में मेवात के लोगों से अनुरोध है कि अपने बच्चों को अकेला ना छोड़ें। यह खबर राजस्थान के सीकरी थाना अंतर्गत डायना का बास के नंगला नक्चा का बास की है, जहां से दिन दहाड़े एक ढाई से तीन साल के बच्चे को घर से उठा लिया गया। इस वक्त बच्चे की मां का रो रो कर बुरा हाल है। जब हमारी मीडिया की टीम ने बच्चे की मां से जानकारी लेने की कोशिश की तो मां का रो रो कर गला सूखा हुआ है, जिससे बोलने में असमर्थ है। परिजनों ने, ग्रामीणों ने आसपास के ज्वार बाजरे के खेतों में ढूंढने में काफ़ी प्रयास किया, लेकिन कहीं भी बच्चे का कोई सुराग नहीं लगा। मेवात इलाके के सभी लोगों से हमारी अपील है कि बाहर से आए भिखमंगों से अपने बच्चों का ख्याल जरूर रखें। राजस्थान सीकरी से MTV HARYANA के लिए मोहम्मद असलम की रिपोर्ट। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हो सकता है आपके एक शेयर से किसी का खोया हुआ बच्चा वापस मिल जाए।
मेरा नाम जुबैर है जी, गांव नक्चा का वास, थाना सीकरी।
अच्छा नक्शा का ये जो
मतलब क्या है कि तकरीबन आठ से दस दिन पहले एक मांगने वाला यहाँ व्यक्ति आया था, तो हमारे हाजी जी यहाँ रहते हैं, तो उन्होंने कहा कि भाई तू खूब लंबा तगड़ा जवान है, तू मांगे क्यों है, तो बच्चों बच्चों को उठाने के लिए तो नहीं आया है, ऐसा उन्होंने कहा है। तो फिर यहाँ से वो निकल गया। अब हालात ये हुआ कि आठ दस दिन बाद अट्ठारह आठ दो हज़ार बाईस को सुबह तकरीबन सात से आठ बजे के बीच में बच्चा गायब हो गया है। तो उसके बाद में आसपास देखा, तकरीबन एक दो घंटे पूरे परिवार ने देखा है। उसके बाद में जब बच्चा आसपास नहीं मिला है, फिर हमने सौ नंबर पर फ़ोन किया है और पुलिस को इन्फॉर्म किया। पुलिस यहाँ मौके पे आई, प्रशासन और भी आए यहाँ पे। फिर आसपास के गांव के लोग हज़ारों की संख्या में यहाँ भीड़ हो गई। उसके बाद में हमने पूरा सर्च ऑपरेशन किया है सभी खेतों में, ज्वार बाजरा जो भी फसल खड़ी हुई है, लेकिन उसका हमें कोई पता नहीं मिला।
तो किसी पे कोई शक है फिर?
जी हमें ऐसा कोई शक नहीं है, हमें शक है तो सिर्फ मांगने वालों पे है। और मेरा सबसे यही निवेदन है कि आप किसी भी इस तरीके का कोई भिखारी टाइप में आदमी आए तो थोड़ा उनसे सावधान रहें। और
बच्चे की पहचान क्या है? अगर किसी की नज़रों में बच्चा पड़ता है तो किस तरीके से क्या पहचान?
देखो, उसकी पहचान उस पर पीला कलर की टी शर्ट पहनी हुई है, मतलब गोल गला में, और उसकी जो कॉलर है वो ब्लैक टाइप में है और गले में धागा भी बंधा हुआ है।
गले में धागा है।
बाकी उस नीचे कुछ पहन नहीं रखा, पैंट वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं था उनके पास में, अंडरवियर कुछ नहीं थी।
ये कोई पहली वारदात है या इससे पहले भी कोई घटना इस तरीके की?
नहीं, हमारे यहाँ पहली वारदात है, आज तक ऐसी वारदात हमने नहीं सुना। पहले अफवाहें सुनते थे कि वहाँ ऐसा हुआ ऐसा हुआ, लेकिन कोई पॉजिटिव नहीं देखा। अब यह हमारे यहाँ ऐसी पहली घटना हुई है। जी।
प्रशासन की तरफ से क्या कार्रवाई चल रही है?
प्रशासन की तरफ से स्टार्टिंग में बहुत अच्छी कार्रवाई थी, लेकिन अब प्रशासन मुझे लग रहा है कि
ये लूज है।
इतना एक्टिव नहीं है, बहानाबाजी लगा रहे हैं कि साहब आज यहाँ हो गया वो हो गया, और उस तरीके से काम नहीं कर पा रहे जो करना चाहिए था प्रशासन को। विधायक जी यहाँ आए थे और विधायक जी ने हमें अच्छा आश्वासन भी दिया है और उनसे फ़ोन पे भी बात चल रही है।
दिया यहाँ का।
अगर प्रशासन कुछ करता है तो ठीक है, नहीं तो हम वहाँ जाके धरना प्रदर्शन करेंगे, एसडीएम कोर्ट के सामने रोड जाम करेंगे, इलाके के सारे जिम्मेदार छोटे बड़े सभी जाएंगे हमारे साथ।
अख्तर है जी।
है, किस तरीके से उठाया है?
ये सुबह जो चारा के लिए जाती है लेडीज सात साढ़े सात बजे, उसके बाद में उठाया ये घर से।
कैसे?
कितना बड़ा बच्चा है?
ये तीन साल से लेकर ढाई साल तक की उम्र है इसकी।
क्या कुछ जानकारी मिली? कब आपको पता चला कि बच्चा गायब है?
आए जैसे न्यार लेके बच्चे चारा लेके आए, चारा ले लेके बाद यहाँ घर वालों ने ढूंढ करी पहले, फिर गांव में अलाउंस करवाया, फिर गांव वाले आए सारे, गांव वालों ने इधर इधर उधर सगड़े घूमा, फिर प्रशासन को खबर दी, फिर प्रशासन आया बाद में। सारे दिन ऐसे ढूंढ चलती रही, लेकिन अभी तक कोई सूचना हमें बच्चे की नहीं मिली।
क्या नाम था बच्चे?
क्या नाम था बच्चे का?
रियान,
रेहान।
कितनी उम्र थी?
उम्र सुहान, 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 उम्र तीन साल से कम है कुछ, ढाई साल का समझो समथिंग।
सुहान। सुहान। सुहान नाम था। उम्र कितनी थी? तीन साल से।
क्या लगता है किसी से कोई दुश्मनी थी पारिवारिक या
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं, नहीं कोई लेन देन का ऐसा कुछ नहीं है इस गांव के अंदर।
पहले किसी पहले किसी से कोई झगड़ा वगैरह कुछ हुआ हो?
आप बता रहे हैं कि बाजरे के खेत में,
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, झगड़ा झोंटा वाला कोई मसला नहीं है इसमें।
बाजरे के खेत आप बता रहे हैं, इसमें आपका शक है कि इसमें ले जाया गया है बच्चा?
हाँ, इसमें हमारा ही शक था भाई बच्चा इसमें गया हो, किसी तरह से गिर गया हो, इस जैसे ये गड्ढा है, ये बाजरा का खेत है।
चप्पलों की भी बता रहे हैं
हाँ, चप्पल एक यहाँ मिली थी, यहाँ मिली, इसलिए ज़्यादा शक इधर की तरफ ही गया। पहले पहले ढूंढ भी इधर ही करी गांव वालों ने, उसके बाद में आजू बाजू के जैसे सौ दो सौ मीटर की दूरी में, फिर और ज़्यादा दूरी में आजू बाजू का गाँव में कॉल करा, सगले ढूंढ ही करी है कुल मिलार।
फिर पुलिस प्रशासन को इतला कर
पुलिस को इतला करी, पुलिस आई मौका पे।
पुलिस ने क्या कोई हाँ।
पुलिस ने पहले थानेदार साहब आए, फिर उसने सीओ साहब को बुलाया था। सीओ साहब के बाद में को क्यू I T की कौन सी टीम बोले कुत्ता वाली, वो आई। उन्होंने भी काफ़ी कोशिश करी, हमारे साथ भी मेहनत करी उन्होंने लगभग खूब अच्छी।
कुत्ते ने कोई डायरेक्शन बताई कहीं?
कुछ नहीं बताया कुत्ते ने, यही कहा था कि भाई यहाँ तक गया, इसी बाजरे को लेके बस यहाँ ही से चला गया।
बताया जा रहा है कोई मांगने वाला था जिससे पहले कुछ दस पाँच दिन पहले कोई बात
देखो भाई, इस टाइम दो दिन के अंदर तो किसी ने नहीं देखा, उससे पहले मांगने वाले की कुछ बातें आ रही हैं तो उसको अभी कंफर्म हम नहीं कह सकते।
तो इनका जो घर है वो जंगल में है। कोई इनके घर के आसपास कोई है घर है?
हाँ, जंगल में घर है ये। नहीं है, कोई घर नहीं है, सिंगल घर है।
बस सिंगल घर है ये। अच्छा क्या काम करते हैं इनके पिताजी?
ये तो बेचारा यही मजदूरी का काम करता है, खेती का।
खेती का।
हाँ, इसके चार लड़के हैं।
कितने बच्चे हैं इसके?
है ना? क्या नाम है जी?
नुबीजा नुबीजा
क्या? नुबीजा जी। नुबीजा जी आप क्या लगती हैं उस बच्चे की सुफान की?
चाची।
चाची। तो वो बच्चा कब खोया था?
हम तो तीनों ने आलो चला का दे रहे नौ एक बजे हम तो एक आध दो घंटा में आया।
अच्छा। हम्म।
इनने ढूंढो ही खूब हमने ढूंढो बाजरान में दो घंटा तक। पीछे फिर गाँव की दुनिया आ गई, ऐलान भी करवायो, फिर कुछ ना पता चली। हम बाजरान में दुनिया डोली खूब ढूंढती।
अच्छा ये बताइए उसने हाइट कितनी थी मतलब लंबाई कितनी थी उसकी?
लंबाई तो देख ऊँचो बस तीन साल को,
अच्छा तीन साल को हो। ढाई तीन साल को हो। वहाँ के बाल कैसे हैं?
तीन साल लालिया लाला की तरिया भूरा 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 सा बाड़ा
अच्छा भूरा काला। और वो, वो कलर कैसो होगा मतलब रंग कैसो काला हो भूरो सांवलो?
थोड़ो सांवड़ो कंठी नाड़ में बंद रही, पाम में एक तागो बंद रहो।
अच्छा कहीं से कोई दुश्मनी है क्या?
अब काई से कुछ दुश्मनी ना हमारी तो।
अच्छा पुलिस प्रशासन आई ना घर है?
पुलिस भी आई, खूब ढूंढो पुलिस ने, काल भी परसों भी
ना मिलो।
कहीं भी ना मिलो, सारा बाजरान में ढूंढो
अच्छा।
खूब हमने ढूंढो, जा दिन खोयो फिर गाँव ने ढूंढवायो हमारे गैले।